प्रेग्नेंसी के दौरान अगर हमारे साथ कुछ एक्सिदेंट हो जाए या हम गिर जाएं तो हमें क्या चीज़े करनी चाहिए मेरे साथ खुद यह चीज हुई थी मेरी जब डिलेवरी थी उससे एक हफते पहले मैं गिर गई थी और मेरे उपर कुछ चीज थी जो मेरे पेट पे आके पड़ी थी तो मैंने क्या किया था नमस्कार स्वागत है आप सबका बेबी के और फैमली पर आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो बेबी की हलचल होती है प्रेंगनसी के दौरान हमारा बेबी पहली बार हलचल कब करता है इसके उपर बात करेंगे इसी के साथ हम बात करेंगे अगर बेबी हलचल नहीं गरता है तो हमें क्या चीज़ करने चाहिए और बेबी की जो हलचल है वो कब-कब महसूस होती है और कौन से टाइम पे वो हलचल ग्रो करती है यानि कि उस हलचल में ग्रोध होती है इन सबके उपर आज हम इस वीडियों बात करेंगे तो वीडियो के साथ एंटक बने रहेगा अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे एक छोटी से रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बैल आइकन जरूर प्रेस किजिएगा आपको प्रेग्नेंसी और पैरेंटिंग से जुड़ी ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियो मिलती रहे आईए अपनी वीडियो का हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले चीज जब भी बेबी मूमेंट करता है यह हलचल करता है तो हमें पता चल जाता है कि जो बेबी है वो पेट में सेफ है और वो अच्छे से ग्रोथ कर रहा है दूसरी चीज अगर बेबी मूमेंट नहीं करता है तो हमें क्या चीज़े कर लीजिए पहली चीज अगर बेबी आपका moment नहीं करता तो इसको जानने के लिए आपके पास दो तरीके होते हैं पहला तरीका कि जब भी आप कुछ मीठा खाती हैं तो उसके आधे से एक घंटे बाद बेबी moment करता है दूसरी चीज जब भी आप rest position में होती हैं उस वक्त भी जो हमारा बेबी है वो हमारे पेट में moment करता है तो यह दो चीज़े होती हैं जहांसे पता लगा सकते हैं कि अगर आपका बेबी बहुत time हो गया आपको पता नहीं चला आपका बेबी moment कर रहा है नहीं कर रहा है तो आपको तुरंद जाके डॉक्टर के पास दिखाना चाहिए डॉक्टर से बात करनी चाहिए इसके साथ ही जो बेबी की पहली हल चल होती है वो हमें अपनी प्रेगनसी के चौथ महीने के एंड में पता चलती है जब हमारी प्रेगनसी का चौथा महीना चलता है और क्टम होने आप मेरी वीडियो देख रही हैं आप इसके बाद अपने पेट में नोड डिस Lena करे गे हाँ शायद पेट में कुछ अजीब सा महसूस हो रहा है कुछ अलग सा महसूस हो रहा है जब बेभी छटे साथवे आटवे महीने का होता है तो हलचल काफी तेज होती है बड़ जब बेभी चौथे महीने के एंड से पहली बार हलचल करना शुरू करता है तो वह इतनी छोटी होती है कि हमें पता ही नी चल पाता है तो बेबी की जो पहली हल्चल होती है वह चौते महीने के end से स्टार्ट होती है इसके बाद week by week की जो हल्चल है इसमें ग्रोथ होती रहती है बढ़ती सो gourmet हो Пेंड होती है अगर आपको बेवी की मूमंट डिल यह होती है यह काम में है आपको पता नहीं चला है आपको पता नहीं परहें से जानने के लिए आपको रहें मामनों से आपनी है और होटी है तो मात जो भी होता है कि उत्бы है कुर्वादय है से कनेक्ट होता है अगर हम खुश हैं गुसा है या रो रहे हैं इन सब का डायरेक्ट एफेक्ट हमारे बेबी पर पड़ता है तो हमें प्रेगनंसी में अपने मूर पर अपनी नीचर पर और अपनी आसपास की हर एक चीज के ओपर ध्यान देना चाहिए इस पेशली अपने मा सब्सक्राइब करना चाहिए इससे जो हमारा बेबी है उसके माइन पर भी अच्छा एफेक्ट पड़े पॉजिटेव एफेक्ट पड़े दूसरी चीज जो हमारा रेस्ट करने का टाइम होता है उस वक्त बेबी की मुमेंट इसले भी बढ़ती है क्योंकि जब आराम कर रह चाहिए बेबी आपकी आवास सुनता है आपके साथ कनेक्ट होता है प्रेग्नसी भी एक ऐसा टाइम है जहां पर आपने बेबी के साथ कनेक्ट हो सकते हैं डिलीवरी के बाद भी आप देख सकते हैं कि जो बेबी है वह आपकी आवास पे कितनी जल्दी रियक्क करेंगा क् प्रेग्निंसी के दुरान अपने उसे बात कि होगी, पूर्लिक्डंसी के दुरान बेभी ने आपकी आवास सुनी होगी, तो उन सारी चीजों का एफेक्ट बेभी के उपर रहता है, और बेभी के साथ जो आपका कनेक्शन है वो प्रेग्नन्सी से हीी बढ़ना शुरू हो ज करा तो सबसे पहले आपके साथ कुछ भी होता है तो सबसे पहले इपनी अपर ऑप की दिखना ET इस तरी चीजे होती हैरो एक बार पर बड़ी प्राब्ल महोट से नहीं थिक लाइट जा नहीं उसके बाद तुरंत जाके आपको डॉक्टर के पास दिखाना होगा आशा करती हो हमारी वीडियो को पसंद आई होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेज जरूर कीज़ेगा ताकि औरों की भी हैल्प हो सके हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सब आपको धन्यवाद मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना ध्यान रखेगा